जी अस्सलाम वालेकुम। उम्मीद है कि आप तमाम दोस्त खैरियत से होंगे और आज का दिन भी ट्रेडिंग के हवाले से अच्छा गुजरा होगा। मार्केट ने आज 400 पॉइंट्स डाले। आ, कल जो था वो मार्केट की जो थोड़ी सी एक्सपेक्टेशन थी, जो थोड़ी सी सूरत हाल मुस्बत थी, उससे थोड़ा सा अंदाज़ा था कि मार्केट जो है वो आज मुस्बत हो सकती है। तो चलें, उम्मीदों पर मार्केट पूरा उतरी, मार्केट की मार्केट की मेहरबानी है। ना भी उतरती तो हमने क्या कह देना था। 400 पॉइंट्स जो है वो आज मार्केट ने डाले। ख़बरें जो हैं वो ज़मीनी हकायक जो हैं वो तो बड़े मुख्तलिफ से हैं। मीडिया पर ख़बरें और यूँ समझ लीजिए कि अफ़वाहें जो हैं वो बहुत ज़्यादा गर्दिश में हैं इलेक्शन के हवाले से, लेकिन अभी तक कोई सॉलिड न्यूज़ जो है वो सामने नहीं आई जिसकी बुनियाद पर हम कोई बात कर सकें। अभी तक बातें जो हैं वो यही चल रही हैं जी कि एवरीथिंग इज़ गुड और जिस तरह से प्लान है उसी तरह से होंगे। देखिए जी, यहाँ से यहाँ पर कुछ नहीं पता चलता कि रात के वक्त जो है वो क्या डिसीजन हो जाए। अभी तक की जो खबर है वो चूँकि दुरुस्त है तो हम भी फिर इसको दुरुस्त ही लेकर चलते हैं। आगे चलते हैं जी और बात करते हैं सर्किट ब्रेकर की। आज सिर्फ अपर कैप में हमें सिर्फ और सिर्फ एक कंपनी नज़र आ रही है, जबकि लोअर कैप में बात करें तो लोअर कैप में भी कुछ नहीं है। आगे चलते हैं और मज़ीद जो है वो कुछ ख़बरें हैं उसको भी शामिल करेंगे। कुछ हमारी तरफ से भी एक अनाउंसमेंट है, वो भी इंशाल्लाह जो है वो stock market के वीडियो का हिस्सा बनेंगी। चंद दिन पहले मैंने जिक्र किया था कि stock market का जो कोर्स है वो ट्रेनिंग जो है वो मैं अरेंज करने की कोशिश कर रहा हूँ जस्ट ओनली फॉर इन्वेस्टर्स। तो उस पर काफ़ी हद तक काम जो है वो मेरा मुकम्मल हो चुका है। तो नेक्स्ट वीक से इंशाल्लाह जो है वो ट्रेनिंग शुरू होगी। उसकी जो तफसीलात हैं वो आगे चल के आपके साथ हम शेयर करेंगे। ओवरऑल मार्केट में सिचुएशन जो थी वो मुस्बत रही। टोटल जो है वो 56 कंपनीज जो है वो अपर अपर कैप कहने लगा था, हो जाती तो फिर तो <laughs> क्या ही बात है। 56 कंपनीज जो है वो अप रही, 36 जो है वो डाउन रही, तो मोर देन 50% जो है वो सूरत हाल मार्केट में बेहतर रही। आज मार्केट का सेंटीमेंट जो था वो थोड़ा मुस्बत था। चंद खबरें हैं उसको ज़रा शामिल कर ले, फिर हम वापस आते हैं। कुछ अनाउंसमेंट्स भी हैं, कुछ जो है वो रिजल्ट्स भी आए हैं, उनको भी हम शामिल करेंगे। पहली खबर जो है वो कोहाट सीमेंट के हवाले से है कि उन्होंने क्लिंकर मेकिंग जब का जो प्रोफेस जो प्रोसेस था उसको इम्प्रूव कर लिया है ताकि उनकी जो प्रोडक्शन है वो बेहतर हो सके। अब क्लिंकर क्या होता है ये मेरा ख्याल है शायद आम लोगों को नहीं पता होगा। यूँ समझ लीजिए कि सीमेंट जिस वक्त प्रोसेस में से गुजरता है तो उसको पाउडर बनाने से पहले उसकी जो डलियाँ बनती हैं उसको क्लिंकर कहते हैं। तो उस हवाले से इनकी प्रोग्रेस हुई है। तो यकीनन जब इनकी प्रोडक्शन इम्प्रूव होगी तो फिर ऑटोमेटिकली इनकी प्रॉफिटेबिलिटी भी बढ़ेगी। वैसे भी कोहाट ग्रुप जो है ये अच्छा ग्रुप है। उसके बाद दूसरी खबर जो है वो pakistan की जो है वो इन्फ्लेशन के हवाले से है कि जनवरी 2024 में इन्फ्लेशन अट्ठाईस अशारिया तीन फीसद। अब मसला इस चीज़ का है कि अगर इन्फ्लेशन जो है वो अट्ठाईस फीसद पर है तो फिर कैसे मुमकिन है कि आपका इंटरेस्ट रेट नीचे आ जाए? तो अभी फ़िलहाल ऐसा कुछ होता हुआ नज़र नहीं आ रहा और अगर इन्फ्लेशन जो है वो इसी तरह से कंटिन्यू करेगी, जिस तरह से कि अभी जो है वो फरवरी के महीनों में इन्होंने बढ़ाई है तेल की कीमतें, फिर इसके साथ इन्होंने एलपीजी की कीमतें बढ़ाई हैं। अब इन दोनों की प्राइसेस जिस वक्त बढ़ेंगी तो इसका डायरेक्टली इम्पैक्ट जो है वो तो फिर हमारी कंज्यूमर प्राइस इंडेक्स पर तो पड़ेगा और उससे इन्फ्लेशन जो है वो बढ़ेगी। तो आने वाले दिनों में जब देखें ना तेल बढ़ा, किराए बढ़ेंगे, किराए बढ़े मैन्युफैक्चरिंग कॉस्ट बढ़ेगी, आपकी जो है वो सर्विसेज की कॉस्ट बढ़ेगी, आपके जो जिसको हम लोग ओवरहेड चार्जेस कहते हैं बिजनेसेस के, वो बढ़ेंगे। जब वो बढ़ेंगे तो चीज़ों की कीमतें ऊपर जाएंगी, कीमतें ऊपर जाएंगी तो लोगों की बाइंग पावर जो है वो ऑटोमेटिकली रिड्यूस हो चुकी है, वो मज़ीद प्रेशर में आएंगी, तो महंगाई में इजाफा होता हुआ नज़र आ रहा है। लिहाजा मेरा ख्याल है कि अगले को एक दो महीने या अगले कुछ अरसे तक जो है वो शायद हमें इन्फ्लेशन इसी तरह से मिलेगी और उसकी वजह से इंटरेस्ट रेट नीचे नहीं आएगा। लेकिन मैं अक्सर आप लोगों से ये बात कहता हूँ कि इनका कोई पता नहीं है, क्योंकि ये बाय दी बुक नहीं चलते ना, मसला ये है। हम अक्सर औकात जो चीज़ें stock market की वीडियो में भी डिस्कस करते हैं उसमें भी हम इस चीज़ का सहारा लेते हैं कि चूँकि pakistan के डायनामिक्स मुख्तलिफ हैं, इंटरनेशनली हम चीज़ों को जिस वक्त डिस्कस कर रहे होते हैं तो वो चलते हैं बाय दी बुक। pakistan में मामला बाय दी बुक वाला नहीं है, यहाँ पर जो है वो तो आइन को साइड पे रख देते हैं तो फिर किसी और बुक की क्या बात करनी। खैर आगे चलते हैं जी। तो इन्फ्लेशन जो है वो कायम है जी अपनी जगह पर। उसके बाद अगली खबर जो है वो ये है कि रिकम्पोजिशन जो हुई है वो के एस सी थर्टी इंडेक्स की हुई है। देखिए ये इंडेक्स के हवाले से अक्सर बातें होती हैं, इंडेक्स क्या है तो कंपनीज का एक जो है वो लिस्ट कह लीजिए जी। जो कंपनीज उस लिस्ट की जो रिक्वायरमेंट है उसके मुताबिक होती हैं वो रह जाती हैं, जो नहीं होती वो निकल जाती हैं और ये प्रोसेस जो है ये सारा साल जारी रहता है रिकम्पोजिशन ऑफ इंडेक्स का। पिछले दिनों हमने के एम आई के हवाले से बात की थी, अब के एस सी थर्टी की बात हो रही है। इसमें से उन्होंने कहा है जी कि टी पी एल पी जो है इसको ऐड कर लिया गया है, Searle, Colgate Palmolive Pakistan, Pakistan refinery, Shell and national refinery, इनको के एस सी थर्टी इंडेक्स में शामिल कर लिया गया है। जिस तरह से के एस सी हंड्रेड है टॉप हंड्रेड कंपनीज, इसी तरह से के एस सी थर्टी है टॉप थर्टी कंपनीज। उम्मीद है कि बात जो है वो डिलीवर हो गई होगी। आगे चलते हैं तो अगली खबर जो है वो पीआईए के हवाले से है कि कभी खबर आती है कि जी कोई मान बैंक नहीं मान रहे, कभी खबर आती है नहीं नहीं बैंक मान जाएंगे, तो ये सिलसिला सो एंड सो चल रहा है। लेकिन आपने अगर आसिफ जरदारी साहब का बयान सुना हो तो उन, उन्होंने ये बयान दिया था कि हम पीआईए को नहीं बेचेंगे। तो अब आप ये समझ कर लीजिएगा कि अगर तो पीआईए बिक गई, इसका मतलब ये है कि पीटी पीटीआई कहने लगा था पीपल्स पार्टी नहीं आ रही, <laughs> ज़ाहिर सी बात है जिसने बेचनी है उसने पीपीपी से थोड़ा पूछना है कि जी हम बेचने लगे हैं, बेचें कि ना बेचें। वो तो क्या कहते हैं जी, अब एक फ़िक्रा आया ज़हन में, अब इसके बाद पता नहीं वीडियो में क्या होगा, कमेंट्स में क्या होगा, लेकिन अब फ़िक्रा आया सर <laughs> फ़िक्रा तो नहीं रुकेगा <laughs> कि शेर जंगल का बादशाह है, अंडे दे या बच्चे दे, कौन पूछ सकता है। <laughs> तो ये पीआईए का कोई पता नहीं जी क्या करते हैं ये लोग। अभी फ़िलहाल बाय द बुक कोई सिलसिला होता हुआ नज़र नहीं आ रहा और कोई कंटिन्यूटी भी नहीं है इन चीज़ों के अंदर। अफ़वाहें ज़्यादा हैं, लेकिन शायद जिन लोगों ने ये औने पौने ख़रीदनी है वो बहुत जल्दी में हैं, तो जल्दी का काम आपको पता किसका होता है। आगे चलते हैं और कुछ अनाउंसमेंट्स हैं उनको शामिल करते हैं। अनाउंसमेंट से पहले जो हमारी ट्रेनिंग है मैं उसके हवाले से थोड़ी सी इन्फॉर्मेशन आपको दे दूं कि रजिस्ट्रेशन जो है इसकी आज से हम ओपन कर देंगे और ये वाला जो टेक्स्ट है ये जिन लोगों के हमारे पास व्हाट्सएप नंबर्स हैं उनको आज व्हाट्सएप कर दिया जाएगा, यूट्यूब पर भी अपलोड हो जाएगा। अगले एक आध दिन जो है वो हम इसके हवाले से बात भी करेंगे। तो जिन्होंने रजिस्ट्रेशन करवानी है वो करवा लें। रजिस्ट्रेशन डिटेल्स जो हैं वो सारी मौजूद हैं। दो हफ्तों का ये कोर्स होगा, दो हफ्तों से मुराद वन डे अ वीक, दो वीकेंड्स पे होगा। दस तारीख को ये शुरू होगा और फिर उसका जो अगला सैटरडे आएगा उसमें भी ये शामिल होगा। टाइमिंग लिखी हुई है, क्या होना है, फ़ीस कैसे जमा करवानी है, सारी चीज़ें मौजूद हैं, आप इसमें से देख लीजिएगा। अहम बात यह है कि इसमें हमने इन्वेस्टमेंट के हवाले से, क्योंकि ये आप जहन में रखिएगा कि ये ट्रेडर्स के लिए नहीं है, ये इन्वेस्टमेंट पॉइंट ऑफ व्यू से ट्रेनिंग होगी और इसमें हम दो स्ट्रेटजीज जो है उनको डिस्कस करने की कोशिश करेंगे। पहली स्ट्रेटजी जो है वो होगी buy low and sell high और दूसरी स्ट्रेटजी जो है वो होगी जीरो कॉस्ट स्ट्रेटजी, कि किस तरह से हम लेकर चलें अपने शेयर्स को कि कुछ अरसे के बाद अपनी इन्वेस्टमेंट जो हमारी स्ट्रेटजी है उसको फॉलो करते हुए हम पहले तो शेयर्स की सिलेक्शन करेंगे। शेयर्स की सिलेक्शन करने के बाद फिर हम ये जो स्ट्रेटजी है कि या तो हम उसको लो पे बाय करें और सेल पे, हाँ सॉरी लो पे इसको बाय करें और हाई पे इसको सेल कर दें। और दूसरी स्ट्रेटजी ये होगी कि अगर हम इसको मजीद कीप करना चाहते हैं लॉन्ग टर्म के, लॉन्ग एंड लॉन्ग के लिए, तो उस share की प्राइस जो है वो ज़ीरो कैसे की जा सकती है। तो इस दोनों इन दोनों स्ट्रेटजीज को जो है वो हम इंशाल्लाह इसमें डिस्कस करने की कोशिश करेंगे। तो जो लोग इन्वेस्टमेंट पॉइंट ऑफ व्यू से ट्रेनिंग में हिस्सा लेना चाहते हैं वो इसके ऊपर ज़रा गौर फरमा लीजिएगा और अगर आप इंटरेस्टेड हैं तो आप हमारे साथ राब्ता कर लें। आगे चलते हैं जी, आगे चलते हैं जी। और आज अनाउंसमेंट्स भी हैं कुछ, जिसमें पहला रिजल्ट जो है वो pakistan रिफाइनरी का बहुत अच्छा रिजल्ट है जी। दूसरे क्वार्टर का रिजल्ट है तीन रुपये बाईस पैसे की अर्निंग है। अब आप ये समझ लीजिएगा कि पीआरएल की ईपीएस बढ़ने का मतलब ये है, profit बढ़ने का मतलब ये है कि पीएसओ की profit बढ़ी है, ये मत भूलिएगा, सब्सिडाइजरी कंपनी है। बैंक अल्फला का रिजल्ट तेईस रुपए की अर्निंग है, पांच रुपए का डिविडेंड दिया है, बहुत अच्छा। इस बार बैंकों के लगे हैं छक्के। सिंध मुदारबा का रिजल्ट है जी दूसरे क्वार्टर का एक रुपया इकतीस पैसे की अर्निंग है, दिया दिलाया कुछ नहीं, कोई बात नहीं, ईयर एंडिंग पे ये कुछ ना कुछ दे देते हैं। वापस चलते हैं जी और हम बात कर रहे थे किस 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 सेक्टर ने क्या क्या सिचुएशन जो थी। आज मैं खबरें जो है वो बहुत देखने की कोशिश करता रहा हूँ, लेकिन मुझे कोई ख़ास खबरें मिली नहीं। जो खबरें मिली वो यहाँ पे पढ़ने वाली नहीं थी। सेक्टर वाइज आज बात करें तो सबसे ज़्यादा ऑयल एंड गैस ने परफॉर्म किया, then commercial banks, refinery, pharmaceutical, fertilizer and so and so. पूरी मार्केट ही जो है वो कुछ ना कुछ जो है वो परफॉर्म करती हुई नजर आई है। चूँकि अब उम्मीद बनी है कि pakistan के जो हालात हैं वो इंशाल्लाह बेहतर हो जाएंगे। ये तो दरमियान में हमें थोड़ा सा डिक्लाइन देखने को मिला, ये होता है मार्केट के अंदर, इस तरह से चीज़ें चलती हैं। आगे चलते हैं जी और बात करते हैं आज की कैंडल स्टिक की। कैंडल स्टिक के हवाले से पहली चीज़ तो ये है कि मार्केट के हवाले से जो कल की कैंडल थी वो उम्मीद वाली थी और आज की कैंडल थोड़ी बेहतर है, लेकिन कैंडल का साइज़ बड़ा छोटा है और मार्केट में आज लगने वाला जो वॉल्यूम है, देखिए वॉल्यूम जो है ना ये बड़ा, ये अब वॉल्यूम क्या है यार, वॉल्यूम मैं आपको एक छोटी सी एग्जांपल देता हूं। मिसाल के तौर पर आप जो है <clears throat> वॉल्यूम आप यूं समझ लीजिए कि हमारे पंजाबी में कहते हैं कि खाना उत्थों खाना चाहिए ਜਿਹੜੀ दुकान चलती होवे, ठीक है ना, कि जहां पर ग्राहकों का आना जाना हो वो वो जो दुकान है वो फेमस हो जाती है। और आना जाना क्या है, दैट्स द वॉल्यूम. ग्राहकों का जो नंबर्स ऑफ जो कस्टमर्स हैं वो जितने इंक्रीज होंगे वो वो दुकान उतनी ही फेमस होगी, उतना ट्रस्ट बिल्डिंग होगी। तो बेसिकली ये कैंडल स्टिक में हम रोज़ जो हर रोज़ जो वॉल्यूम की बात करते हैं, जो नए इन्वेस्टर्स हैं या ट्रेडर्स हैं वो अक्सर कमेंट करते हैं जी वॉल्यूम से क्या फ़र्क पड़ता है। तो बेसिकली ये चीज़ें चूँकि सीखने वाली हैं, हम भी सीख रहे हैं, आपके साथ गुफ्तगू करते रहते हैं। वॉल्यूम जो है ना ये बहुत अहम होता है। अगर वॉल्यूम जो है वो आपकी कैंडल स्टिक को या पैटर्न को सपोर्ट नहीं कर रहा तो इसका मतलब ये होता है कि जो भी पैटर्न बन रहा है या जो भी ट्रेंड बन रहा है वो स्ट्रॉन्ग नहीं है। तो बेसिकली वॉल्यूम जो है वो उसको बहुत सपोर्ट करता है, एक चीज़। दूसरी चीज़ आप ये हमेशा याद रखिएगा कि share गिरे या मार्केट गिरे, अगर कम वॉल्यूम के साथ गिरे तो वो इतनी कंसीडर नहीं होती, लेकिन अगर मार्केट ऊपर जा रही हो और वॉल्यूम कम हो तो वो बहुत ज़्यादा कंसीडर होता है। ये एक सेंटीमेंट है, इसको आप ज़रूर जहन में रखिएगा। आज का वॉल्यूम जो है वो कुछ हौसला अफजा नहीं है, लेकिन एक अच्छी बात यह है कि आज तीसरा सेशन है कि मार्केट ने अपनी जो सपोर्ट है उसको बरकरार रखा है, कि यहाँ से मार्केट कुछ जो है वो कंसोलिडेट कर सकती है और यहाँ से एक मूव जो है वो हमें बेहतर देखने को मिल सकती है।
वॉल्यूम की बात करें तो गुज़िश्ता दिन यानी कि कल के दिन के लगने वाले वॉल्यूम से आज वॉल्यूम थोड़ा कम रहा। तो कम होता हुआ वॉल्यूम यकीनन उसके साथ पॉजिटिविटी जो है वो वापस आने की तैयारी कर रही है, लेकिन रिलायबिलिटी जिसको कहते हैं वो लो होगी यहाँ पर। हाँ, अगर आज का वॉल्यूम जो है वो एक एवरेज वॉल्यूम होता, आज का वॉल्यूम एवरेज वॉल्यूम नहीं है। अगर एवरेज होता तो यकीनन आज की जो पॉजिटिविटी है उसकी रिलायबिलिटी भी ज़्यादा होती। लगते हाथ ज़रा एक दो इंडिकेटर्स भी देख लेते हैं। अगर हम आरएसआई की बात करें तो आज आरएसआई जो है वो थोड़ा सा टिल्ट लिया है उसने और क्लोजिंग दी है उसने 44 पर। लिहाजा जैसे ही आरएसआई 50 पर पहुंचेगी हमें मार्केट में थोड़ी सी जो मूवमेंट है वो रुकती हुई नज़र आ सकती है। वो इसलिए कि जो लोग टेक्निकल्स की बुनियाद पर काम करते हैं, अगर मार्केट नीचे से ऊपर जाए या share नीचे से ऊपर जाए तो वो 50 पर अपनी पोजीशंस काटते हैं। ये मैं डेली की बुनियाद पर आपसे ये चीज़ें डिस्कस करता हूँ। तफसील के साथ तो ज़ाहिर सी बात है 10 मिनट की वीडियो में नहीं की जा सकती। तो सूरत हाल जो है वो हमें जैसे ही मार्केट की जो आरएसआई है वो 50 के करीब जाएगी, हमें थोड़ी सी रेजिस्टेंस मार्केट में दोबारा से देखने को मिल सकती है। और उस वक्त मार्केट के पास जो रेजिस्टेंस लेवल होगा रफली वो कुछ तिरसठ हज़ार के करीब होगा। तो उम्मीद करनी चाहिए कि इंशाअल्लाह हमारा जो इलेक्शन है उसके हवाले से पॉजिटिव न्यूज़ आएगी जो कि मार्केट को सपोर्ट करेगी। लेकिन अगेन हमारे ज़मीनी हकायक बहुत ख़तरनाक हैं और कुछ भी हो सकता है। हमें इसके लिए ज़हनी तौर पर तैयार रहना चाहिए और अपना सारा पैसा मार्केट में नहीं डालना चाहिए। एक दो तीन लेवल्स के साथ चलना चाहिए, चाहे बाइंग हो या फिर सेलिंग हो। बस जी, अब तक के लिए सिर्फ इतना ही। सिर्फ एक बात मुझे याद आ गई, वो मैं आखिर में करता चलूँ कि जिन लोगों के हमारे पास व्हाट्सएप नंबर्स हैं, क्योंकि जिस वक्त आपका कोई मैसेज आता है तो आपका नंबर ऑटोमेटिकली हमारी लिस्ट में ऐड हो जाता है। वो मैसेज कोई आए या ना आए हमारी तरफ से वो एक अलग चीज़ है। तो जब भी तर कोई अनाउंसमेंट होती है तो वो मैसेज आपको चला जाता है। कभी-कभी हम वीडियो का लिंक भी भेज देते हैं। तो जो लोग ये समझते हैं या जो दोस्त अहबाब ये समझते हैं कि उनको हमारी तरफ से कोई मैसेजेस नहीं जाने चाहिए, जिस तरह से कि आज मैसेजेस जाएंगे जो हमारे ट्रेनिंग कोर्सेज के हैं, तो वो हमें टेक्स्ट कर दीजिए, हम आप उनका नंबर जो है वो अपनी लिस्ट में से निकाल देंगे। अल्लाह हाफिज़।